भाइयों देखो, मजदूरी और मजबूरी दो एक ही जैसी मतलब चीज़ें हैं, मजबूरी और मजदूरी, ठीक है। मजबूरी ही इंसान को मजबूरी मतलब मजबूरी जो होती है ना, वही इंसान को क्या करवाती है, मजदूरी, ठीक है। तो भाई हमारा पीछे बैठा है, ये छोटा भाई है, कहता है मेरा अठारह साल उम्र है, लेकिन लगता नहीं है शक्ल से भाई, आप मेरे को बताना अठारह साल का है या नहीं। ये बजरी का ढेर आप जहाँ पे देख पा रहे हैं, ये पूरा बजरी का ढेर उठा के लेगा भाइयों यहाँ से। और इसकी उम्र से ये लगता है कि अभी पंद्रह साल का है, इसकी उम्र से ये लगता है पंद्रह साल का भी लग रहा है, पंद्रह साल लमसम इसकी। और ये इसकी खचरे हैं यहाँ पे देख सकते हैं आप, ये खचरों पे ये जो बजरी लेके यहाँ से जाएगा भाइयों। मेहनत इंसान करता है, लेकिन इसको छोटी उम्र में इतनी बड़ी मजबूरी क्या आ गई कि इसने स्कूल छोड़ के मजदूरी करनी पड़ी। भाई से बात करते हैं भाइयों, ऐसे ऐसे भाइयों को सपोर्ट ज़रूर आपकी तरफ से होनी चाहिए। देखो ये भाई स्कूल छोड़ के मजदूरी कर रहे हैं तो इसका कोई रीज़न हो सकता है, अब पता नहीं क्या रीज़न है इसका, इसी इसी से जानते हैं भाई क्या नाम है भाई और रहता कहाँ पे है भाई, क्यों इस काम में पड़ा है भाई। भाई बताना क्या नाम है, एक बार रुकना है, एक मिनट चुप कर जाने दो।
मुन्ना नाम है।
हाँ जी, मुन्ना, मुन्ना नाम है इसका भाई।
मुन्ना।
तो अ, अ, आप रहते कहाँ पे हो भाई?
काकड़ा में।
अच्छा, यहीं पड़ता है रियासी के अंदर या काकड़ा?
हाँ ये रियासी में पड़ता है।
डिस्ट्रिक्ट रियासी के अंदर पड़ता है काकड़ा, है ना।
हाँ डिस्ट्रिक्ट रियासी है।
तो ये बजरी आप ढो रहे हैं इतनी छोटी उम्र, उम्र क्या आपकी?
उम्र अठारह साल हो रही है।
अठारह साल भाई की, अठारह साल उम्र लगती नहीं है भाई, वो बताना इसकी उम्र अठारह है या उससे नीचे है, आप खुद ही बता देना, अठारह का लगता नहीं है। तो स्कूल में क्यों नहीं पढ़े आप?
क्योंकि मेरे मम्मी पापा जो है उनकी डेथ बचपन में हो गई थी, मैं छोटा था दो महीने का।
अच्छा, आपके मम्मी पापा ही नहीं है।
हाँ इसलिए मैंने खुद ही खचरे ले लिए।
देखिए भाइयों, मैंने आपको पहले ही बोला कि मजबूरी ही इंसान से मजदूरी करवाती है, यही कोई रीज़न होता है। और मजबूरी इंसान को मार देती है, हमेशा मजबूरी ही होती है। कोई भी, अब इसके माता पिता नहीं थे, बचपन में ही एक्सपायर हो गए और उसकी वजह से इसका कोई भी नहीं। और आपके कितने लोग हैं फैमिली में? एक मिनट रुक, रुकना, जाने दो, रुकना।
मेरे दो भाई और एक भाभी है।
हैं?
दो भाई एक भाभी।
तो वो जो मतलब छोटे भाई हैं बड़े भाई हैं?
मेरे से बड़े हैं।
अच्छा।
उनका भी अपना अपना काम है।
हम्म, और वो लोग क्या करते हैं?
वो एक राइडेशन का काम कर रहा है और एक घर पे ही है, वो भी खच्चर नहीं है उसकी भी।
अच्छा, उसकी खचरे, ये खचरे आपकी अपनी है भाई यहाँ पे?
हाँ अपनी खच्चर ली है।
हाँ, अपनी अपनी कैसे ली आपने, मतलब कहाँ से इतना मतलब आ, आपने लेने के लिए, मतलब खचरे लेने के लिए बंदे को पैसे चाहिए ना, पैसे के बिना खचरे थोड़ी नहीं आती, और खचरे इतनी महंगे।
मैंने बचपन में ये खच्चरों का ही काम किया था और बंदे को बोला मैं तेरे को साल के अंदर फ्री करके दे दूँगा।
अच्छा, बंदे को बोला, उसके साथ ठेका किया आपने बंदे के साथ।
हाँ हाँ।
तो बंदे के साथ भाइयों देखा है छोटी सी उम्र में इतनी बड़ी बात बंदे ने बोली, उसी से ठेका किया खचरों का। और खचरे, इन खचरों का रेट कम से कम भी मैं कह रहा हूँ तीनों खचरों का रेट अगर पूछा जाए तो कितना होगा कम से कम?
इनका होगा जी डेढ़ लाख।
आप सोच सकते हैं डेढ़ लाख की तीन खच्चर डेढ़ लाख का सौदा अभी अठारह साल की उम्र में अठारह भी नहीं है, मुझे लग रहा है छोटी उम्र है, लेकिन अठारह बता रहा भाई। तो इतना बड़ा इसने रिस्क लिया, काम लिया और अभी मेहनत कर रहा है भाई। देखो जी जान लगा के मेहनत करता है अकेले दम पे, इसके माता पिता नहीं है भाई। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो भाई, ऐसे भाइयों को सपोर्ट करो। देखो ये बजरी का ढेर भरेगा खचरों के ऊपर, रोज़ ये खचरों को लेके ऊपर नीचे अप डाउन करता है और इसका कोई भी नहीं है। छोटे भाई हैं, बड़े भाई हैं दो?
मेरे से बड़े ही हैं दोनों।
दो भाई बड़े हैं इसके और और कौन है?
और भाभी है।
और भाभी है। भाइयों और, और मैं स्कूल में कभी नहीं गया आप?
स्कूल में गए थे पाँचवीं तक।
पाँचवीं तक स्कूल में पढ़े भाइयों देखो। डिस्ट्रिक्ट रियासी का रहने वाला बंदा है इस सरकार को सोचना चाहिए ऐसे ऐसे बच्चों के लिए शिक्षा फ्री होनी ही चाहिए लेकिन फ्री शिक्षा है भी लेकिन तब भी बंदे को और भी बहुत सारी मजबूरियाँ रहती हैं तो भाई को सपोर्ट ज़रूर करो इसकी वीडियो को शेयर करो यार इस भाई की कोई मदद कर पाए तो बहुत बहुत अच्छा थैंक यू वेरी मच. अच्छा आखिरी में बताना चाहोगे कुछ अपनी तरफ़ से आप लोगों को?
कुछ नहीं बताना चाहता मैं।
नहीं नहीं कुछ बता दो कि हाँ भाई हमारे जैसे भाइयों की सपोर्ट होनी चाहिए हमारे आ, है नहीं कोई भी नहीं है माता पिता नहीं है।
कौन सपोर्ट करेगा आजकल दुनिया में?
आजकल कोई नहीं सपोर्ट करता है ना?
कोई देखता नहीं है एक दूसरे को कोई है नहीं।
है ना अपना अपने मतलब है ना अपने ही करना पड़ता है सर।
अपने अपने में लगे हैं सभी। तो नहीं किसी को देखता है कोई नहीं कुछ।
चलो ठीक है बहुत अच्छा लगा फिर चलो देखते हैं कोई हमारे से जो मदद होगी आपके लिए। बहुत बहुत धन्यवाद।